Karnataka विधानसभा चुनाव में अब ज्यादा वक्त नहीं बचा है। 2023 की शुरुआत में ये चुनाव होने जा रहे हैं। राज्य में बीजेपी सरकार पहले ही भ्रष्टाचार के मामलों को लेकर विपक्ष के निशाने पर है। ऐसे में कर्नाटक में चल रही bharat jodo yatra ने congress की जीत का रास्ता तय कर दिया है। वहीं sonia ने बीजेपी को मात देने के लिए एक बड़ा दांव खेल दिया है। तो क्या है congress का बड़ा दांव, देखते हैं ये रिपोर्ट।
congress की bharat jodo yatra जोर शोर से चल रही है। यात्रा को लोगों का जबरदस्त समर्थन भी मिल रहा है। यात्रा फिलहाल कर्नाटक में मौजूद है, जिसका नेतृत्व राहुल गांधी कर रहे हैं। इस यात्रा में गुरुवार को अंतरिम अध्यक्ष sonia गांधी भी शामिल हुई। उन्होंने राहुल गांधी के साथ पैदल यात्रा की, जिसकी कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। अब जल्द इस यात्रा में प्रियंका गांधी के भी शामिल होने की बात सामने आ रही है। खबरों के मुताबिक बीजेपी शासित राज्य में राहुल की यात्रा के जरिए congress की नजर उन साठ सीटों पर है जहां वोक्कलिगा समुदाय के लोगों की आबादी ज्यादा है। इस समुदाय पर congress के अलावा जेडीएस भी दावा ठोक रही है। कर्नाटक के मांड्या और दूसरे छह जिलों में इस समुदाय की आबादी अधिक है, जबकि बीजेपी यहां कमजोर रही है। इसलिए congress यहां की अधिकांश सीटों पर जीत दर्ज करने का टारगेट लेकर चल रही है। इसलिए congress अपना ध्यान यात्रा करने के साथ-साथ इन समुदाय के लोगों के बीच जाकर उनसे बातचीत भी कर रही है। आपको बता दें कि कर्नाटक में congress की यात्रा चामराजनगर, मैसूर, मांड्या, तुमकुर, चित्रदुर्ग, रायचूर और बेल्लारी से होकर गुजरेगी। इन सात जिलों में राहुल पाँच सौ ग्यारह किलोमीटर का सफर तय करेंगे। इसकी जानकारी देते हुए congress कर्नाटक के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि हम कर्नाटक में फिर congress की सत्ता लाएंगे। अब तो अंतरिम अध्यक्ष sonia गांधी भी इस यात्रा में शामिल हो गई हैं, जल्द प्रियंका भी शामिल हो जाएंगी। हमारी जीत पक्की है, बीजेपी अब वापस लौटेगी। हालांकि बीजेपी ने साफ कहा है कि उन्हें bharat jodo yatra से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है और कर्नाटक में इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। गौरतलब है कि अगले साल कर्नाटक में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिस वजह से congress से लेकर बीजेपी ने अपनी कमर कस ली है और जनता को लुभाने की कोशिश शुरू कर दी है। congress भी अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। शायद इसलिए sonia गांधी कर्नाटक पहुंची हैं ताकि कार्यकर्ताओं को नया मनोबल मिले। गुरुवार को यात्रा में शामिल हुई sonia गांधी की मौजूदगी से congress नेताओं के साथ-साथ कार्यकर्ताओं में भी भारी जोश देखने को मिल रहा है। db live की रिपोर्ट।